मैं तो मैम reservation के पूरा ही खिलाफ हूँ, चाहे वो महिला हो, चाहे वो जेंट्स की हो, चाहे वो किसी और जेंडर की हो।
जनता आज जाग चुकी है, जनता सब जानती है।
पहली बार ऐसा है कि जो बिल राज्यसभा में पास हुआ वो लोकसभा में पास नहीं हो रहा। ये बहुत बड़ी विडंबना थी। मैं तो कहता हूँ फिफ्टी परसेंट करके दिखाए ना।
18 सितंबर को संसद का विशेष सत्र बुलाया गया और कहा यह जा रहा था कि कुछ बड़ा हो सकता है। और इसी के साथ आज मोदी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। कल कैबिनेट की एक मीटिंग हुई जिसमें ये पास किया गया कि Women Reservation Bill संसद में लाया जाएगा और आज सुबह वही हुआ। तो लोकसभा में ये बिल आज पेश कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि वो अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानते हैं कि उन्हें ये मौका मिला है कि वो इस बिल को संसद में लेकर आए हैं। लेकिन लोगों के जीवन में इससे क्या फर्क पड़ेगा, क्या बदलाव आएगा? क्या लोग वाकई चाहते हैं कि संसद में औरतों के लिए reservation bill आए? क्या महिलाओं को reservation मिलना चाहिए? 33% reservation का ये खेल है, तो क्या संसद में ये 33% reservation मिलना चाहिए? क्या है इस पर लोगों की राय, ये जानने के लिए हम आए हैं दिल्ली के सीपी में। चलिए लोगों से बातचीत करते हैं। लोकसभा में आज जो women reservation bill पास हो गया, आपको लगता है कि ये इस तरह से reservation होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
पास हुआ। मैडम ये राज्यसभा से तो पहले ही पास हो चुका था, दस बारह साल पहले ही पास हो चुका था, लेकिन किन्हीं कारणों से लोकसभा में पास नहीं हुआ। वो को जौन सी भी पार्टी थी, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो या कोई भी हो, वो उनका किसी का नाम नहीं कैमरे पे नहीं ले रहा, अभी आप बता रहा हूँ आपको। तो वो वो राजनीति होती है, वो राजनीति के तहत जो हुआ, राज्यसभा पहली बार ऐसा है कि जो बिल राज्यसभा में पास हुआ वो लोकसभा में पास नहीं हो रहा। ये बहुत बड़ी विडंबना थी जो आज तक हम झेल रहे थे। और ये सारी सरकारें चाहती हैं, जब कांग्रेस की सर, यूपीए की सरकार थी दस साल जब भी पास तो उन्होंने ही कराया था ना राज्यसभा में। अभी भी कांग्रेस, सबसे पहले कांग्रेस पार्टी ने ही इसको कहा, प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी और कहा कि इस बिल के ऊपर सबसे पहले प्राथमिकता दी जाए, इस बिल को पहले पास किया जाए। सोनिया गांधी जी ने खुद प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखे, नौ प्रश्न किए, नौ प्रश्नों में ये सबसे बड़ा मुद्दा पहला यही था कि इसके ऊपर चर्चा की जाए और ये बिल पास, क्योंकि इसके बारे में एजेंडा तो कोई बता ही नहीं रहे थे ना वो। चार दिन के लिए, पाँच दिन के लिए इमरजेंसी सेशन बुला रहे हैं, कोई एजेंडा नहीं। कल रात तक कैबिनेट की मीटिंग होती रही, प्रधानमंत्री जी के यहाँ या जहाँ भी जो भी थे, जिनके यहाँ भी होती रही, करते रहे, सीक्रेट रखा गया। क्या है इस देश में, कब छुपाओगे, कब बताओगे, कब बताना तो पड़ेगा ही आपको। तो इतनी गोपनीयता किस बात की, कोई ज़रूरत नहीं है इसकी, जनता के सामने रखो। जनता अभी तो जनता के सामने रखा ना, संसद नए भवन से, पुराने भवन से नए भवन में आए, ऐसा कुछ करा तो रखना ही पड़ा ना। तो
बिल, बिल से आप इत्तेफाक रखते हैं कि बिल पास होना चाहिए?
नहीं, बिल तो पास होना ही चाहिए था, आज से बारह साल पहले भी हो जाता वो तो बिल पास होना चाहिए था। इस बिल्कुल होना चाहिए।
मतलब महिलाओं का आरक्षण होना चाहिए संसद।
थर्टी थ्री परसेंट आज से नहीं, कब से था, जब भीमराव अंबेडकर ने जब संविधान बनाया था उस वक्त भी यही ये सब चीज चर्चाएं चली थी, जब सरदार पटेल थे या नेहरू जी थे या कोई भी थे, तो सब यही चर्चाएं चली थी। और जब भी करते बढ़ते गए ten percent twenty percent O B C फलाना C J S T S T F B पता नहीं कितनी कैटेगरी गिनाओगे आप भैया।
जब चुनाव का पीरियड आया जब भी याद आई इनको। उससे पहले कहाँ थे ये? 2014 से जब सरकार बनाते आ रहे हैं ये, जब तो याद नहीं आई, जब तो दिल ने बिल पास नहीं किया महिला आरक्षण का। अब इन्हें चुनाव आ गया तो अब बिल आरक्षण का पास कर दिया।
बिल होना चाहिए कि नहीं? महिला आरक्षण मिलना चाहिए।
होना चाहिए, जिन्हें उस, उस दिन दिन से आए थे उसी दिन कर देना चाहिए था इन्हें। अब याद आए। और एक बात हो जाए, महिला की बात करते हैं, महिला तुम्हारे 28 जनवरी को संसद का उद्घाटन मोदी जी ने किया था उस टाइम, और एक तरफ तुम महिलाओं पे लाठीचार्ज करवा रहे हो, ये कहाँ का नाम चल गया बताइए?
कितनी महिलाएँ हैं संसद में यार?
और कितनी महिलाओं पे ना अत्याचार हुआ।
टेन परसेंट महिलाएँ सिर्फ संसद में, सिर्फ दस प्रतिशत महिलाएं हैं। और ये बारह साल चौदह साल से यही कह रहे हैं कि महिला आरक्षण बिल, महिला आरक्षण बिल, महिला रिजर्वेशन बिल, इसको कर देना चाहिए। कितने परसेंट करेंगे? थर्टी थ्री परसेंट करेंगे, फिफ्टी परसेंट करेंगे, कितना करेंगे करें। मैं तो कहता हूँ फिफ्टी परसेंट करके दिखाएं ना।
हमारा देश पुरुष प्रधान देश है और यहाँ पर लेडीज़ को हमेशा डोमिनेट किया जाता है और ये हर जगह देखने को मिलता है, चाहे वो कोई भी फील्ड हो। पर जब अब महिलाओं का आरक्षण आ गया है तो यहाँ से हमें हमारी महिलाओं के लिए एक पॉजिटिव एनर्जी भी मिलती है, पॉजिटिव व्यूज़ भी मिलेंगे।
बहुत खुशी हो रही है कि कम से कम लेडीज़ आगे जा रही है तो उसके ज़रिए हम सब लेडीज़ों की जो परेशानियाँ हैं वो ख़त्म होंगी।
महिला रिजर्वेशन बिल संसद में आज लोकसभा में पेश हुआ है, क्या आपको लगता है कि होना चाहिए?
मैं तो मैम रिजर्वेशन के पूरा ही खिलाफ हूँ, चाहे वो महिला हो, चाहे वो जेंट्स की हो, चाहे वो किसी और जेंडर की हो, चाहे वो कास्ट सिस्टम के थ्रू हो, चाहे वो अपर क्लास लोअर क्लास के थ्रू हो। रिजर्वेशन सिस्टम अब भारत इतना जिस आगे जा चुका है, वहाँ रिजर्वेशन वर्ड वो एक अच्छा नहीं है, भारत के संविधान के लिए भी अच्छा नहीं है। एक समय था।
तो जो प्रपोर्शन संसद में है उससे आप इत्तेफाक रखते हैं? अगर रिजर्वेशन नहीं आएगा तो क्या ये प्रपोर्शन इतना मेंटेन रहेगा जो है अभी?
प्रपोर्शन आज भी है, ऐसा नहीं है। और जो भी, जो भी महिलाएं, अगर आप रिजर्वेशन की बात करें, जो भी महिलाएं ऊपर आ रही हैं, क्या अगर उनको अगर कंपटीशन जेंट्स से है तो क्या प्रॉब्लम है? क्योंकि ये एक मानसिकता का की ही बात है। मानसिकता अगर हम हम लोग खुद ही उस एक तरफ कहते हैं हमें बराबर का दर्जा चाहिए, जेंट्स को लेडीज़ को सबको बराबर का, दूसरा हम रिजर्वेशन भी ला रहे हैं तो वो बराबर नहीं कर रहे, कहीं से भी हम उसे बराबर नहीं कर रहे। हम आज भी थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन ला रहे हैं, छियासठ तो फिर भी अनरिजर्व्ड है। अगर आप अगर आप इसको रिजर्वेशन के थ्रू, और जो बाकी अनरिजर्व्ड है उसमें भी महिलाएं हैं, वहाँ तो वो कंपटीशन है, बट ये कहीं किसी भी तरफ से, हाँ अगर आप किसी एजुकेशन, चाइल्ड एजुकेशन की बात की, जहाँ पे वुमेन सेफ्टी की बात है, बच्चियाँ स्कूल जाती हैं, वहाँ पे एक गर्ल्स स्कूल अलग से है, गर्ल्स कॉलेज समझ में मुझे समझ में आता है क्योंकि पेरेंट्स कंसर्न है अपने उसको, लेकिन जहाँ पर ऑलरेडी एक मैच्योर्ड क्योंकि जो भी संसद में आएगा, जो भी लोकसभा राज्यसभा, वो इतना मैच्योर्ड है कि उसको reservation नहीं चाहिए। अगर ये reservation चाहिए तो किस बात के लिए चाहिए?
तो हमने लोगों से जानने की कोशिश की कि women reservation bill पर उनका क्या टेक है। पहले तो मैं आपको बता दूं कि ज़्यादातर लोगों को इस बिल के बारे में नहीं पता है। ज़्यादातर लोग ये नहीं जानते हैं कि women reservation bill से क्या फ़ायदे, क्या नुकसान है, और कुछ को तो ये भी नहीं पता है कि ऐसा कोई बिल आया भी है। खैर, दूसरी बात, जिन लोगों को इस बिल के बारे में पता था उन लोगों का क्या कहना है ये हमने आपको इस वीडियो में ज़रूर दिखाया। लेकिन आप भी अगर इस बिल से रिलेटेड डिटेल्स के बारे में जानना चाहते हैं तो ABPLIVE पर आपको इससे जुड़ी हर खबर मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर ज़रूर करें।